आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रदेश में पहले चरण में लोकसभा की छह सीटों के लिए कल जारी होगी अधिसूचना, उन्नीस अप्रैल को मतदान। लोकसभा चुनाव को लेकर जिला स्तरीय प्रशिक्षण और जन जागरूकता के कार्यक्रम जारी। नागरिकों से बिजली के तारों के नीचे होलिका दहन नहीं करने की मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी ने की अपील। और प्रदेश में कुछ जिलों में बारिश और ओलावृष्टि 20 मार्च तक रहेगी जारी। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में पहले चरण में छह लोकसभा संसदीय क्षेत्रों सीधी, शहडोल, जबलपुर, मंडला, बालाघाट और छिंदवाड़ा में 19 अप्रैल को मतदान होगा। इसके लिए अधिसूचना कल 20 मार्च को जारी होगी। इसी दिन से नामांकन पत्र दाखिल किए जाएंगे। इनमें से चार सामान्य और दो आदिवासी सीटें हैं। पहले चरण के लिए सीधी, शहडोल, जबलपुर, मंडला, बालाघाट और छिंदवाड़ा के लिए भाजपा ने अपने उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं, जबकि कांग्रेस की तीसरी सूची में इन लोकसभा सीटों के लिए बचे नामों का ऐलान हो सकता है। भारत निर्वाचन आयोग द्वारा घोषित कार्यक्रम के अनुसार इन सभी लोकसभा सीटों पर नामांकन जमा करने की आखिरी तारीख सत्ताईस मार्च होगी। अट्ठाईस मार्च को नामांकन पत्रों की स्क्रूटनी का काम किया जाएगा। तीस मार्च तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। प्रदेश के सभी जिलों में लोकसभा निर्वाचन की तैयारियां जारी हैं। खंडवा जिले में सभी विधानसभा क्षेत्रों में सेक्टर अधिकारियों की नियुक्ति की गई है। ये सेक्टर अधिकारी अपने क्षेत्र के मतदान केन्द्रों में स्वतंत्र, निष्पक्ष मतदान सुनिश्चित कराएंगे। कल जिले के सभी सेक्टर अधिकारियों और पुलिस सेक्टर अधिकारियों के प्रशिक्षण में कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारियों ने निर्देश दिए हैं कि वे अपने सेक्टर का भ्रमण कर मतदान केन्द्रों में स्वतंत्र, निष्पक्ष मतदान सुनिश्चित कराएं। आगरमालवा कलेक्टर ने कल हुई टीएल बैठक के दौरान अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि राजस्व एवं पुलिस अधिकारी संयुक्त रूप से संवेदनशील क्षेत्रों का भ्रमण कर नागरिकों से संवाद करते हुए चर्चा कर फीडबैक लें। साथ ही मतदान केन्द्रों का भ्रमण कर भौतिक सत्यापन कर मूलभूत सुविधाएं देखें। डिंडौरी में कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में आयोजित समय सीमा की बैठक में लोकसभा निर्वाचन की तैयारियों की विस्तृत समीक्षा की। जिला कलेक्टर ने कहा कि सोशल मीडिया से भ्रामक खबरें त्वरित प्रसारित होती हैं, इसलिए सोशल मीडिया मॉनिटरिंग उचित रूप से करना होगा। ग्वालियर संभागायुक्त डॉक्टर सुदाम खाड़े ने कल शिवपुरी में लोकसभा निर्वाचन की तैयारियों को लेकर समीक्षा बैठक की। बैठक में बताया गया कि जिले में उन्नीस चेक पोस्ट बनाए गए हैं। जिले में एक सौ सड़सठ सेक्टर अधिकारी बनाए गए हैं। एसएसटी, एफएसटी टीम गठित की गई है। एकीकृत कंट्रोल रूम नवीन तहसील कार्यालय में बनाया गया है। रायसेन में हुई बैठक में कलेक्टर ने सभी नोडल अधिकारियों के कार्यों की समीक्षा की।
जिले में मतदाता जागरूकता गतिविधियाँ आयोजित करने के निर्देश दिए। मुरैना जिले में मध्यप्रदेश जन अभियान परिषद जौरा के ब्लॉक में मतदाता जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन शासकीय महाविद्यालय जौरा में किया गया। बालाघाट के विकासखंड लालबर्रा में खेल विभाग, जन अभियान परिषद, नेहरू युवा केंद्र के सहयोग से मतदाता जागरूकता अभियान, जन जागरूकता रैली, परिचर्चा एवं सभी युवा साथियों को मतदान की शपथ दिलाई गई। साथ ही उन्नीस अप्रैल को मतदान कराने वाले अमले का प्रशिक्षण का दौर इक्कीस मार्च से प्रारंभ होगा। बैतूल जिले में कल जिला निर्वाचन अधिकारी और कलेक्टर ने पुलिस अधीक्षक के साथ जेएच कॉलेज स्थित मतगणना और मतदान स्थल का निरीक्षण किया। अशोकनगर कलेक्टर की अध्यक्षता में कल मीडिया मॉनिटरिंग और सर्टिफिकेशन कमेटी का प्रशिक्षण आयोजित किया गया। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने स्पष्ट किया है कि शक्ति से उनका तात्पर्य उस ताकत से है जिसने भारत की आवाज, भारत की संस्थाओं और भारत के पूरे संवैधानिक ढांचे को अपने चुंगल में फंसा लिया है। सोशल मीडिया पोस्ट में श्री गांधी ने भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और प्रधानमंत्री NARENDRAMODI पर उनकी टिप्पणियों के अर्थ को तोड़ मरोड़कर पेश करने का आरोप लगाया। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी ने सभी ग्रामीण एवं शहरी बिजली उपभोक्ताओं तथा आम नागरिकों से सुरक्षित होलिका दहन के लिए अपील की है। कंपनी ने कहा है कि बिजली के खंभे, ट्रांसफार्मर या बिजली की ऐसी लाइनें जिनमें विद्युत प्रवाहित होती है, उनके नीचे होलिका दहन न करें। लाइनों के नीचे होलिका दहन से दुर्घटना होने की संभावना सदैव बनी रहती है। आग की लपटों से एल्यूमीनियम तारों और बिजली के बिल के गलने, जलने और टूटने की संभावना बनी रहती है। कंपनी ने सभी बिजली उपभोक्ताओं और नागरिकों से अपील की है कि होलिका दहन बिजली की चालू लाइनों, उपकरणों से दूर करें और प्रसन्नता से त्यौहार मनाएँ। सर्वोच्च न्यायालय ने भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई को चुनावी बॉन्ड से संबंधित सभी विवरण की जानकारी देने का निर्देश दिया है। न्यायालय ने एसबीआई को 21 मार्च तक खरीदार और प्राप्तकर्ता राजनीतिक पार्टी के बीच के संपर्क को दर्शाने वाले यूनिक बॉन्ड नंबरों की भी जानकारी देने को कहा है। न्यायालय ने एसबीआई के अध्यक्ष को 21 मार्च की शाम पांच बजे तक न्यायालय के समक्ष हलफनामा दाखिल करने को कहा है। इस हलफनामे में यह दर्शाया जाना चाहिए कि एसबीआई ने बॉन्ड से संबंधित सभी जानकारी दे दी है। राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी एनटीए केंद्रीय विश्वविद्यालयों में स्नातक पाठ्यक्रमों की प्रवेश परीक्षा पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार पंद्रह मई से इकतीस मई के बीच आयोजित कराएगी। आयोग के अध्यक्ष एम जगदेश कुमार ने कहा है कि आवेदन की अंतिम तिथि छब्बीस मार्च के बाद पंजीकृत छात्रों की संख्या और उनकी भौगोलिक स्थिति की जानकारी मिल सकेगी।
प्रदेश में मौसम का मिजाज बदल रहा है। जहां एक तरफ कुछ जिलों में दिन भर धूप की तपिश रही, वहीं कुछ जिलों में बेमौसम बारिश हो रही है। अनूपपुर जिले की सभी तहसीलों में बारिश और तेज हवाओं का दौर जारी है। कांसा और कर्राटोला में तीन पालतू मवेशियों की आकाशीय बिजली गिरने से मौत हो गई। कल बैतूल जिले के शाहपुर और भैंसदेही, छिंदवाड़ा के जुन्नारदेव, परासिया, मोहगांव, पांढुर्णा और मंडला के बिछिया में ओले गिरे। सबसे ज्यादा बारिश जुन्नारदेव में एक इंच दर्ज की गई। मौसम विभाग भोपाल के सीनियर वैज्ञानिक डॉक्टर वेद प्रकाश सिंह ने बताया कि अभी उत्तरी ओडिशा के ऊपर से छत्तीसगढ़ होते हुए विदर्भ तक टर्फ लाइन गुजर रही है। इस कारण दक्षिण पश्चिमी हवाएं अरब सागर से नमी ला रही हैं। मौसम वैज्ञानिक ने बताया कि आज शहडोल, अनूपपुर में रेड अलर्ट है। दमोह, नरसिंहपुर, सिवनी, पांढुर्णा, जबलपुर, कटनी, उमरिया, डिंडौरी, मंडला और बालाघाट में आंधी, बारिश, ओले का मौसम बना रहेगा। प्रदेश में 20 मार्च तक बारिश, ओले का दौर चलने का अनुमान है। जबलपुर में पंच सरपंच और यहां तक कि जिला पंचायत सदस्य भी साक्षरता की परीक्षा दे रहे हैं। जिले के 1830 केंद्रों में परीक्षा के दौरान ऐसे कई दिलचस्प नजारे देखने को मिले, जहां कई स्कूलों में उम्र दराज परीक्षार्थी भी नजर आए। इस संबंध में संकुल सह समन्वयक विपिन विश्वकर्मा ने बताया कि साक्षरता दर बढ़ाने राज्य शिक्षा केंद्र के निर्देश पर नौ साक्षरों के लिए मूलभूत साक्षरता और संख्यात्मक परीक्षा का आयोजन किया गया, जिनमें तकरीबन बयालीस हजार नौ साक्षर परीक्षा में शामिल हुए। परीक्षा के दौरान अनेक शालाओं में नव साक्षरों का स्वागत सम्मान किया गया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आगर मालवा में किसानों से समर्थन मूल्य पर उपार्जन को लेकर कल पैक्स समितियों के प्रबंधक और ऑपरेटरों की बैठक में कलेक्टर ने केंद्र प्रभारियों को किसानों से गेहूं खरीदी हेतु उपार्जन केंद्रों पर सभी व्यवस्थाएं सुनिश्चित करने को कहा है। गुना कलेक्टर द्वारा पैंतालीस शासकीय और अठारह अशासकीय गौशालाओं को एक करोड़ अठारह लाख अड़तीस हजार पांच सौ साठ रुपए की अनुदान राशि जारी की गई है। शासकीय गौशालाओं में उपलब्ध तीन हजार नौ सौ अट्ठावन गौवंश और अशासकीय गौशालाओं में उपलब्ध दो हजार चार सौ छिहत्तर गौवंश के लिए व्यवस्था सुनिश्चित हो सकेगी। छतरपुर में पानी का गिरता जलस्तर देखकर जिले को जल अभावग्रस्त घोषित किया गया है। पश्चिम रेलवे रतलाम मंडल के नीमच रतलाम खंड के दोहरीकरण कार्य के तहत नामली से धौसवास के मध्य दोहरीकरण का कार्य अंतिम चरण में है। इस कारण उज्जैन चित्तौड़गढ़ उज्जैन पैसेंजर का परिचालन निरस्त किया गया है। मंदसौर में सांसद सुधीर गुप्ता ने सीपीएस पद्धति के सभी अफीम किसानों से अपील की है कि कोई भी किसान किसी भी अधिकारी या मुखियों को किसी भी तरह का रिश्वत का लेन देन न करें। Swiss Open Super 300 badminton tournament 2024 आज से स्विट्जरलैंड के बेसल में शुरू होगा। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।